नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों बात करने वाले हैं जिस तरीके से अभी हाल फिलहाल में जो है आपको लगातार तेजी देखने को मिली है, पूरा मार्केट जो है एक तरफ हो गया है। अब न्यूज़ और इवेंट जितने भी सब कुछ थे सब खत्म हो चुके हैं। अब क्या मार्केट के अंदर होने वाला है, क्या कुछ होगा, मार्केट क्या फिर ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। अभी आप देख रहे थे कि nifty के अंदर लगातार जिस तरीके की तेज़ी बनती हुई नजर आई, तो कहीं ना कहीं जो है एक लेवल के आसपास जाने के बाद में कोई भी बाजार हो, कोई भी बात करें सेंसेक्स की, nifty की या फिर कोई भी इंडेक्स हो, कहीं ना कहीं थोड़ा सा जो है उसके अंदर एक सांस या ब्रेक आप मान सकते हैं। फिलहाल में हम भी यही मान के चल रहे हैं कि जिस तरीके से लगातार डाउ जोन्स के अंदर जो है तेज़ी देखने को मिली है, तो कहीं ना कहीं जो है थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग हम लोगों को देखने को मिल सकती है। अब बाजार में गिरने का कोई स्पेसिफिक कारण तो होता नहीं है, बाजार किसी भी कारण को जो है गिरावट उसके अंदर हो सकती है, किसी भी कारण से भी हो सकती है। तो ये कोई कंक्लूजन नहीं निकाल सकता कि बाजार कोई स्पेसिफिक कारण बने कि बाजार जो है गिरने लगे। बात करें तो कोरोना वायरस हुआ था जब लॉकडाउन हो चुका था, तब उसके बाद से लगातार जो है रिकवरी हमें मार्केट के अंदर होती हुई नजर आई है। बट दोस्तों जैसे कि आप जानते ही हैं कि बाजार पूरे विश्व के अंदर कोरोना वायरस महामारी से जितने लोग इन्फेक्टेड हुए हैं, जब लगातार जो है बीमार लोगों की संख्या बढ़ती भी जा रही थी, तब भी बाजार जो है ऊपर ही जा रहा था। बाजार ने बहुत अच्छी तरीके से रिकवर किया है। अब गिरेगा कहाँ से ये कुछ नहीं पता है, या फिर कुछ मानने में तो यही आ रहा था कि जिस तरीके से ग्लोबली चेंजेस देखने को मिल रहे हैं, अब अमेरिकी राष्ट्रपति का जो इवेंट था ये सबसे बड़ा इवेंट माना जा रहा था कि इसके बाद में जो है पूरे विश्व के साथ में किस तरीके के इनके बिजनेस होने वाले हैं, इकोनॉमी की जो है हालात कैसी होने वाली है, क्योंकि आप जानते हैं कि नंबर 1 कंट्री है तो कहीं ना कहीं जो है कुछ ना कुछ और देशों के ऊपर भी जो है फर्क पड़ने वाला है। अब बात करते हैं जो बिडेन और डोनाल्ड ट्रंप के बारे में। जो बिडेन जो है राष्ट्रपति बन चुके हैं, अब इसके बाद में किस तरीके से जो है चेंजेस देखने को मिलेंगे, डोनाल्ड ट्रंप फिलहाल में जो है हारते हुए नजर आ रहे हैं। दोस्तों जैसे कि आप जानते ही हैं कि दोनों ही प्रभावशाली व्यक्ति हैं, इसमें कोई शक नहीं है। बट दोस्तों सबसे पहले तो आप जो बिडेन के बारे में एक बात जान लीजिएगा कि वे लोग, ये जो बिडेन जो हैं वे कम से कम जो है जिस तरीके की उनके शुरू से ही जो है नीतियाँ थी वो नीतियों को आगे भी रखना चाहेंगे। तो सबसे पहले तो उन्होंने यही चीज़ जो है अपने भाषण में भी कई बार कही है, तो वो हमेशा इस बात को कहते रहे हैं। और अब ये उन्होंने एक भाषण में कहा था कि जिस तरीके से अब कोरोना वायरस महामारी फैल रही है, तो सबसे पहले तो जो है हमें अपने जो नागरिक हैं उनकी सुरक्षा के लिए जो है बहुत सारे कदम उठाने पड़ेंगे। तो उसके लिए अगर हमें लॉकडाउन भी लगाना पड़े तो हम उससे चूकेंगे नहीं। तो दोस्तों अब आप जानते ही हैं कि जर्मनी, फ्रांस के अंदर लॉकडाउन दोबारा से लगाया गया। अगर महामारी फैलती हुई नज़र आती है, अगर कोरोना वायरस की ये दिक्कत और भी बढ़ती हुई नजर आई, तो लॉकडाउन लगने में कोई देर नहीं लगेगी, कोई इसमें ये बिल्कुल भी संकोच नहीं करेंगे जो बिडेन। बात करें अगर ट्रंप की, तो ट्रंप जो है इसके खिलाफ थे। ट्रंप जो है नहीं चाहते थे, क्योंकि ये जो है जो बिजनेस यानी कि इकोनॉमी है उसको बढ़ावा देने के लिए लगातार जो है प्रयास कर रहे थे। इन्होंने ज़्यादा दिन जो है लॉकडाउन जिस तरीके से नहीं चला, उसके बाद में जो है अब लॉकडाउन दोबारा इनके टाइम में तो लॉकडाउन दोबारा लगता ही नहीं। तो जो बिडेन अगर आ गए हैं तो कहीं ना कहीं जो है दोबारा लॉकडाउन लगेगा या नहीं लगेगा तो फ्यूचर की बातें हैं, तो संभावनाएं फिलहाल में बनती हुई नजर आ रही हैं। अब दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप के टाइम में जो है H1B1 visa को जो है रोक लगी थी, तो कहीं ना कहीं जो है अब ये जो है जो बिडेन ये जो है इसके पूर्णतः पहले भी खिलाफ थे, तो कहीं ना कहीं जो है ये रोक हटती हुई नज़र भी आ सकती है, H-1B1 visa जो है हटता हुआ नजर आया, तो फिर जो है दोबारा से जो है विदेशी नागरिकों को अमेरिका के अंदर जो है जॉब करने की अपॉर्चुनिटी मिलेगी। तो काफ़ी अच्छा जो है आगे मूवमेंट जो है इस मामले में बनता हुआ नजर आ सकता है। फिलहाल में बात करें तो बिजनेस सपोर्ट के लिए ट्रंप बढ़िया थे, और अगर बात करें अब इकोनॉमी की आगे की प्रोग्रेस के लिए जो बिडेन भी जो है काफ़ी प्रभावशाली होने वाले हैं। फिलहाल में दोस्तों अगर मार्केट की दिशा और दशा की बात करें तो आप 5 दिनों के चार्ट को उठा के देख लीजिए, आप खुद अंदाज़ा लगा लीजिएगा जिस तरीके से जो बिडेन के टाइम में जो है मार्केट के अंदर उछाल देखने को मिला है, तो फिलहाल में मार्केट ऊपर रिकवर करता हुआ नजर आया है। तो कहीं ना कहीं जो है मार्केट इस चीज़ को अच्छा मान के चल रहा था पहले से ही कि जो बिडेन आएंगे तो फिर पॉजिटिवनेस जो है बाजार में आई है, बहुत सारे शेयर जो हैं ऊपर जा चुके हैं। फिलहाल में दोस्तों मैं आपको सचेत करना चाहता हूं क्योंकि मार्केट काफ़ी ऊपर जा चुका है, तो कहीं ना कहीं जो है हमें प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिल सकती है। एकदम ऐसा नहीं है कि मार्केट आपको और भी ऊपर जाता हुआ नजर आए, आपको सचेत होकर अपना प्रॉफिट प्रोटेक्ट कर लेना चाहिए, क्योंकि अगर बाजार गिरा तो फिर आपको संभलने का मौका नहीं देगा। हो सकता है कि मार्केट जो है एक बार नीचे फिर लगभग 11,800 के आसपास nifty जाता हुआ दिखाई दे। कहीं ना कहीं जो है आप इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखकर जो है अपना प्रॉफिट प्रोटेक्ट कर लीजिएगा। दोस्तों ये सावधानी आपको लगातार बरतनी चाहिए, क्योंकि बाजार का कुछ पता नहीं है, अनिश्चितताओं का खेल है, बाजार के अंदर हलचल देखने को मिल सकती है। फिलहाल में बात करते हैं जिस तरीके से nifty कंपनियों के अंदर लगातार हम लोगों को उछाल देखने को मिला है, तो nifty के जितने भी सारे स्टॉक्स हैं ये आगे भी इसी तरीके से प्रोग्रेस करते रहेंगे। रीज़न वही है कि जो बिडेन जो हैं लगातार जो है सपोर्टिव हैं विदेशी कंपनियों के प्रति और जिस तरीके का बिजनेस को बढ़ावा देने वाले हैं, तो कहीं ना कहीं जो है और भी जो है उछाल हम लोगों को nifty IT के अंदर जो है हम लोगों को बात करें स्पेसिफिक हम लोगों को देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें जो हैं कहीं ना कहीं जो है आगे प्रभाव डालेंगी हमारे पूरे मार्केट के अंदर। आपको जो है कंसिडर करने हैं। अगर आप जो है इंडेक्स में काम करते हैं तो आपको nifty के जितने भी सारे nifty के वेटेज वाले जितने भी स्टॉक्स हैं उनको जो है एक बार देखकर जरूर चलना चाहिए, क्योंकि उन्हीं के अंदर जो है सबसे पहले उतार चढ़ाव जो है आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद जो है अदर nifty 100 की कंपनियां हैं उसके अंदर जो है आपको चेंजेस देखने को मिलेगा। तो फिलहाल में आपको इन्हीं सारे स्टॉक्स के अंदर जो है अपनी पोजीशंस जो है बना के चलनी चाहिए। बात करें दोस्तों फिलहाल में जिस तरीके से मिड कैप और स्मॉल कैप के अंदर आपको रिकवरी देखने को मिली थी नीचे के लेवल से, तो कहीं ना कहीं जो है थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग हम लोगों को देखने को उनमें मिल भी सकती है, नहीं भी हो सकता है कि जिन कंपनियों के रिजल्ट काफ़ी अच्छे आए हों उनके अंदर जो है अभी आपको तेज़ी और बनती हुई नजर आए। जिस तरीके से अभी रिजल्ट का सीज़न चल रहा है अपने यहाँ इंडिया में, तो अभी मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा सा अभी मार्केट और हमारा पॉजिटिव हो सकता है, पॉजिटिव हो सकता है। कहीं ना कहीं जो है मार्केट एक बार अपना हाई लेवल ब्रेक करने के बाद में और भी एक नया हाई बनाता हुआ नजर आएगा। क्या हो सकता है कि इस बार जो है मार्केट रुके ही ना 13,000 के आसपास, जिस तरीके से पहले भी अनुमान लगाया जा रहा था कि जब nifty ऊपर गई थी स्टार्ट इससे पहले कोरोना वायरस से पहले, तो माना यही जा रहा था कि भाई nifty जो है 13,000 का लेवल क्रॉस करने के बाद में इस बार एक नया हाई बनाने वाली है। तो दोस्तों इन सारी चीज़ों को आपको ध्यान में रखकर जो है अपनी पोजीशंस क्रिएट करनी है।
दूसरी बात सबसे बड़ी ये है कि बैंकों के अंदर जो है प्रोत्साहन फिलहाल में जो है गवर्नमेंट की तरफ से लगातार चल ही रहा है, क्योंकि भारत सरकार भी चाहती है कि अगर बैंकों को मजबूत बनाया जाएगा तो बहुत सारी चीज़ों के अंदर जो है मजबूती हम लोगों को आएगी। और भी अदर सेक्टर्स हैं जिनके अंदर मजबूती फिलहाल में हमें देखने को मिल सकती है। ये पूरा सप्ताह जो है इसी हलचल के साथ भरा हुआ रहने वाला है। बात करें स्टील सेक्टर के अंदर जिस तरीके से मजबूती देखने को मिली, तो ये मजबूती थोड़ी बहुत हमें और भी आगे बढ़ती हुई नजर आ सकती है। बात करें फार्मा सेक्टर की, तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि कोरोना वायरस के टाइम में जो है फार्मा सेक्टर को जिस तरीके का बूस्टर डोज मिला है, तो फार्मा सेक्टर और भी पॉजिटिव जो है वे में आगे जा सकता है, क्योंकि अभी फिलहाल में कंपनियों के रिजल्ट आ रहे हैं धीरे धीरे। जिस तरीके से रिजल्ट आएंगे तो स्टॉक्स के अंदर जो है और भी तेज़ी देखने को मिलेगी। तो आप इन सारी चीज़ों को आकलन करते हुए ये ऐसे ही कंपनियों के अंदर अपना पैसा लगाएं जहां पे जो है आपका पैसा कम से कम सबसे पहले सेफ रहे, कोई किसी तरीके की दिक्कत ना रहे। आप चाहे nifty के स्टॉक्स के अंदर पैसा लगाएं, चाहे अदर जो है इंडेक्स हैं उनके अंदर पैसा लगाएं, कम से कम ये श्योरिटी रहनी चाहिए कि आपका पैसा सेफ रहे। अब बात करते हैं दोस्तों हाउसिंग फाइनेंस कंपनियों के बारे में, किस तरीके का चाल और ढाल जो है इस साल अब हमें देखने को मिलने वाला है। जिस तरीके से आप जानते हैं कि लगभग 2021 अब स्टार्ट होने वाला है, कुछ ही समय अभी बाकी है, तो लगातार जो है ये कंपनियां भी प्रोग्रेस करने के मूड में दिखाई दे रही हैं। ये भी चाहती हैं कि कोरोना वायरस के टाइम में जो है जितनी जो है सेल डाउन दिखाई दी, जितना लॉसेस इन्होंने देख लिया, तो अब जो है 2021 और 22 के अंदर जो है नई रणनीतियां जो है ये लोग बनाते हुए नज़र आ रहे हैं। कहीं ना कहीं अगर ये नई रणनीतियां बनेंगी तो फिर आगे आने वाले दिनों के अंदर जो है हाउसिंग फाइनेंस सेक्टर के अंदर भी आपको बूस्टर डोज जो है देखने को मिलने वाला है। दोस्तों यही सारी चीज़ें हैं, आप पूरे मार्केट को ऑब्जर्व कर लीजिएगा, क्योंकि पूरा सप्ताह जो है आपके पास में सिर्फ ट्रेडिंग का होता है या फिर इन्वेस्टमेंट का होता है, बट ये 2 दिन मिलते हैं, सैटरडे और संडे का। आप इनमें जो है कम से कम गहर सोच विचार जो है करने के साथ में आप जो है अगले जो पूरा सप्ताह होता है उसकी रणनीति तैयार कीजिए। तो दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो चैनल SUBSCRIBE करके रख लेना, वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा। Thank you so much for watching.